मुभी के सुलवात होती है वेस्ट वर्जिनिया के एक सेंटोरियम से वक्त है 1974 का यह सेंटोरियम डिफॉर्म लोगों के लिए बनाया गया है जो भी डिफॉर्म लोग यहां रहते हैं वो बर्थ डिफेक्ट वजह से डिफॉर्म हुए थे उसी वक्त डॉक्तर ब्रेंडन आत बारे में बताता है यह तीनों अभी बच्चे थे लेकिन बहुत खतरनाक थे वो कितने खतरनाक थे इस चीज का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है उन में से एक अपनी दो उंगलियों को खुद ही खा चुका था और इसलिए उसका नाम थ्री फिंगर पड़ा एक ने अपनी एक आँख निकाल कर खाली थी और इसलिए उसे वन आई कहा जाता है और इन लोगों में तीसरा जो की अपने दातों को धिवारों से रगड़ता रहता था और इसलिए वह सौत उत था उसने बहुत सारे पेसेंट को काट कर बुरी तरह से जखनी कर दिया था इन बातों को सुनकर डॉक्टर एन कहती हैं कि ये तीनों इतने सारे दर्द को कैसे सह लेते हैं तब डॉक्टर ब्रेंडन बताते हैं कि इन लोगों को तकलिफ महसूस नहीं होती है इसके बाद वो लोग आगे बढ़ते हैं वहीं दूसरी और जिस प्रेंडन ने डॉक्टर एन के बालों से प्रिन निकाला था वह अब लोग अप को खुलने लग जाता है लेकिन वह ऐसा नहीं कर पाता है क्योंकि वह ज़्यादा होस्यार नहीं होता है यह करते विए वो तीनों भाई उसे देख लेते हैं इसे देख कर वो तीनों उससे पिन मांगते हैं जिस पर वासक से इन तीनों की तरफ वापिन ठेक देता है उन तीनों भाईों में सबसे तेज ठीरी फिंगर उस लॉक अप को खोल लेता है चुटके से ये तीनों भाई बाहर आ जाते हैं और सिक्योरिटी गार्ड को मार देते हैं तब ये लोग कंट्रोल रूम में जाकर सारे सेल्स को खोल देते हैं इसके बाद से वाजगा पुरी तरह से पागल खाने की तरह बन जाता है वो तीनों लोग डॉक्टर एन को पकड़ लेते हैं और उसे एलेक्ट्रिक सॉक देते हैं ये लोग डॉक्टर एन को तब तक सॉक्स देते हैं जब तक उसका दिमार पुरी तरह से पक नहीं जाता इसके बाद वो लोग डॉक्टर ब्रेंडन को भी पकड़ लेते हैं ये लोग डॉक्टर ब्रेंडन को बहुत बुरी मौत मार देते हैं इसके बाद हमें 29 साल बाद का सीन दिखाया जाता है जहां हमें 9 इस्प्रेंट्स देखने को मिलते हैं जो कि स्नों में मस्ती कर रहे थे उन्हें रात होने से पहले अपने ठिकाने पर लोटना था लेकिन वहां रास्ता भूल जाते हैं और वो लोग एक खतरनाक तूफान में बुरी तरह फस जाते हैं इसी दवरान उन्हें एक बिल्डिंग मेजर आती है वो सब लोग उस बिल्डिंग के तरफ बढ़ते हैं लेकिन वो लोग इस बात से अनजान थे कि वहां उन्हें कितना खतरह है वो बिल्डिंग वाइ सेंट्टॉरियम था जहां ये तीनों भाई रहा करते थे जैसे ही ये लोग अंदर जाते हैं इन्हें पता चल जाता है कि ये एक होस्पिटल था तब ये लोग आग जलाकर आराम से वहां बैठ जाते हैं जैसे ही लाइट सारे होस्पिटल में आती हैं ये लोग पार्टी करने की सोचते हैं और ये लोग खुब मस्ती में वाइन पीते हैं और सारे हुस्पिटल में हल्ला मचा देते हैं लेकिन इस दोरान इने पता नहीं होता कि कोई उन पर नजर रख रहा है पार्टी करते करते ये लोग एक ऐसी जगा पर पहुंच जाते हैं जहां उन्हें एक फिल्म की डिवीडी मिलती है डेनियल उसे एक प्रोजेक्टर में डाल कर प्ले करता है उस वीडियो में था कि इलीगल ब्रदर्स पर किस तरह के जुल्म किये जा रहे थे उन पर बहुत तरह के एक्सप्रिमेंट किये गए जिन में से कई эксперимент बहूत खतर नार थे फिल्म देखकर एक लड़की कहती है कि उनका भाई इन तीनों के बारे में बहुत ख़ौफना कहानिया बताता था वह कहती है कि ये लोग बहुत खतरनार थे और लोगों को बहुत गुरी मौत मारते थे और उन्हें मार कर खा जाते थे लेकिन किसी को भी उसकी बातों पर यकिन नहीं आता है तब सभी लोग सोने चले जाते हैं रात को सब लोग अच्छे से सुजाते हैं लेकिन विंसिन को नेन नहीं आती है तब वह बाहर जाकर टाहलना शुरू कर देता है वह देखता है कि सामने कोई खड़ा था वह देखता है कि सामने उसी का दोस्त बोर्टर है जिसके कैबिन में उन्हें लोटना था जब वह उसके पास जाता है और उसे छूता है तो देखता है कि वह मर चुका है वह जैसे ही पीछे मुड़ता है सौत उत उत उसके सामने आ जाता है और एक आइरन रोड उसके सर पर घुसा देता है उसे जान से मार देता है अगले दिन सुबह हो चुकी होती है लेकिन तुखान अब तक नहीं थमा था वहाँ विंसिन मिसिंग था इसलिए जैना विंसिन के बारे में सब लोग उसे सवाल करती है लेकिन किसी ने भी उसको नहीं देखा था इसके साथ-साथ उन लोगों का सारा समान भी गायब हो चुका था लेकिन वो लोग सुचते हैं कि साइद विंसिन इस बार भी कोई मजाग कर रहा है सारे लोग विंसिन को ढूनना शुरू कर जाने के बाद वो देखते हैं कि वहाँ बहुत सारा खुन लगा हुआ है जिसे देखकर वो लोग दर जाते हैं बेस्मेंट काफी बड़ा होता है इसलिए वो लोग अलग अलग हो जाते हैं और विंसिन को ढूनने लगते हैं अलग होने के बाद जैना किचन में जाती है जह जैसे ही वहां उसे जैकेट को »कटा हुए सरrik की देखकर तब यह उसे ऊपर हुपर खिछच लेते हैं जल्दी से आकर जैक्राब क시고 तार्यों इम्चैना चाहता है लेकिन उसके क्वंच से पूरी तरह नहा जातागी कोसिस करने के बाद भी वह कायल को नहीं बचा पाता है उसका सर धर्द से अलग होकर गिर जाता है यह देखकर वो लोग वहां से भागने की कुछिस करते हैं लेकिन उनकी सुनो मोटर्स चल नहीं रही थी क्योंकि इन तीनों भायों ने सुनों मोटर्स की स्पार्क प्लग निगाल दे थ बाकी सबके पास गरम कप्ड़े नहीं थेising कारण यह लोग आगे नहीं जा पाते हैं तब इन चार्ज आ उफिस में खुद को लोग करने का प्लान बनाते जली से बा कर ऑनिक् terrific के लिए इन लोगों के पास कुछ नहीं का बैस्मेंट में लोगों ने बहुत सावे उतियार इन लोगों के पढ़ जाता है। और वहां ले जाकर उसे बान देता है। जब ये लोग ऑफिस पहुचते हैं तब देखते हैं कि डैनियल उनके पीछे नहीं है। इधर ये तीनों भाई डैनियल को जिंदा ही काट रहे होते हैं। जिसके चीखे सब लोग सुन सकते थे। इन लोगों के ऑफिस में बहुत बह होती है। और लास्ट में ये सब लोग उसे बचाने के लिए चले जाते हैं। तब काईल देखता है कि ये तीनों भाई उसके मसल्स को काट कर उसे तेल में फ्राइ करके खा रहे थे। यह देखकर वह लोग सोचते हैं कि वो डैनियल को नहीं बचा सकते हैं। तब वह क्वेस्ट करती हिकवा इन्हें नहीं जलाए। तब काईल इस जेल के किनारे पहरा देने के लिए रुख जाता है। और ये सारे लोग जाकर सोजाते हैं। इन लोगों को उसी सेल में लॉक किया गया था। जहां ये लोग 29 साल पहले लॉक थे। उन लोगों के लिए सबसे जनरेटर बंद हो जाता है। और हर तरफ हंदेरा चा जाता है। और वहाँ पर आकर वह देखती है कि ना तो वहाँ पर काईल है और ना ही वो तीनों सेल के अंदर है। वह वापस आकर सबको बताती है कि वो तीनों सेल से बाहर आ चुके हैं। उसे वक्त कोई दर्वाज़ पर नहीं बलकी काईल था, जिसके जुबान कटी हुई थी, उसे देखकर वो लोग वहां से भागने की कुसिस करते हैं, लेकिन ये तीनों भाई उनके पीछे पढ़ जाते हैं, भागते भागते ये लोग उनके रूम्स तक पहुंच जाते हैं, जहां पर इन लोगों का समान भी रखा हुआ था, वो लोग अपने गर्म कपड़ पेहन कर खिटकी से बाहर आने का डिसीजन लेते हैं, लेकिन वहां एक सेनेटोरियम था, और इसलिए सारे विंडोस सेल्ड थे, और वहीं पर उन्हें एक टुटीक भी खिटकी मिलती हैं, लेकिन उस खिटकी के पीछे बहुत सारी बर्फ जमी हुई थी, सारा उस बर्फ को हटाने लगती हैं, लेकिन उसी वक्त वो तीनों भाई भी वहां पहुच जाते हैं, थ्रीफिंगर दर्वाजर तोड़ने की बहुत कोसिस करता है, इतनी ही देर में सारा बर्फ से एक रास्ता बनाने में कामियाब हो ज जाती हैं, और वो लोग वहां से बाहर निकल जाते हैं, लेकिन जैना बाहर नहीं निकल पाती है, और वो वहीं फस जाती है, सोतो ड्रिल लेकर उसे मार देता है, बाकी तीनों जान बचा कर वहां से भागते हैं, लेकिन वो तीनों भाई भी इन लोगों के पीछे आते हैं, सो तूत ब्रिजिट को पकड़ लेता है जिस पर चाकू सिर्वो उसके हाथ पर हमला करती है तब वो उसे छोड़ देता है दुसरी तरफ हमें लॉरन दिखाए जाती है जो बर्फ जमनी के वज़ा से मर चुकी होती है यहाँ सैड मोमेंट यह है कि रोड उसके सामने होती है लेकिन तुफान के वज़ा से उसके नजर नहीं आया और वो हिमत हाकर वहीं बैठी रह गई अब सिर्फ केनिया और सारा ही बचे होते है और केनिया अपनी जान बचाकर भाग रही होती है वन आय उसके पिछे पड़ा हुआ होता है अभी वो केनिया को पकड़ नहीं वाला होता है इस सारा उसे मार कर निकले है